उधर अमेठी में भी एक साथ 1,80,000 पौधारोपण का लक्ष्य रखा गया था, उस लक्ष्य को पूरा किया गया। रिपोर्ट देखिए।
वैसे तो प्रदेश भर में पौधारोपण का कार्यक्रम चला, जिसमें लगभग सभी जनपद आगे निकलने की होड़ में लगे हुए हैं।
हमारे ऋषि परंपरा ने पीपल, बरगद, पाकड़, आम, नीम या इस प्रकार के जो बहुत सारे औषधीय वृक्ष हैं, इनको अचानक दैवीय अंश के रूप में इनकी पूजा वैसे ही नहीं की। इसका महत्व है पर्यावरण की दृष्टि से भी, और साथ साथ इसका महत्व है न केवल इस जीव सृष्टि के लिए अपितु इस संपूर्ण चराचर जगत के लिए, मनुष्य और जीव जंतुओं के लिए सबसे अच्छा ग्रह कोई माना गया है तो वह धरती माता है। उस धरती माता के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करने के लिए जो अनुकूल परिस्थिति हम सबके सामने प्रस्तुत होती है वह हरे भरे वातावरण से ही होती है।
इसी क्रम में अमेठी में भी एक साथ 1,80,000 पौधारोपण का लक्ष्य रखा गया। अमेठी में कार्यक्रम की शुरुआत नोडल अधिकारी डिम्पल वर्मा ने की। अमेठी में जन जागरूकता के जरिए कुल 34,59,000 पौधे लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया। जिले भर में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसके लिए पिछले कई दिनों से जिलाधिकारी प्रशांत शर्मा कलेक्ट्रेट में सभी अधिकारियों, कर्मचारियों के साथ बैठक कर माइक्रो प्लान तैयार कर रहे थे, जिसमें जिले के स्कूली छात्र छात्राओं, आम जनमानस के साथ किसान भी भागीदारी कर रहे हैं। जिले में कंट्रोल रूम बनाया गया है, जिसकी सूचना सभी सेक्टर और जोनल अधिकारी प्रत्येक घंटे कंट्रोल रूम को देंगे। प्रत्येक खंड विकास अधिकारियों को वृक्षारोपण से संबंधित ग्राम पंचायत में एक रजिस्टर बनाकर रोपित किए गए पौधों की संख्या उसमें दर्ज करने के भी निर्देश दिए गए हैं। बताया जा रहा है कि 18 लाख पौधरोपण किए गए, बाकी बचे 1,70,000 पौधे 15 अगस्त तक हर हाल में लगाए जाएंगे।
इस पौधारोपण वृक्षारोपण में शासन द्वारा बैरिकेडिंग या ट्री गार्ड्स के लिए कोई धन आवंटित नहीं किया गया है, लेकिन हम भाग्यशाली हैं कि ऐसे जनपद में है जहां पर कई इंडस्ट्रीज़ हैं, CSR के माध्यम से तथा जन सहयोग से भी हम कुछ जगह पे बैरिकेडिंग करा रहे हैं। ग्रामीण इलाकों में जहां पे अधिक संख्या में वृक्षारोपण हो रहा है, एक ही जगह पे कॉम्पैक्ट एरिया में, वहाँ पे हम नरेगा के माध्यम से ड्रेजिंग करा के चारों तरफ खाई खुदवा के natural boundary, natural fencing create कर रहे हैं, जिससे कि वो पौधों को हम आवारा पशुओं से आदि से बचा के रखें। आप शाम को 4 बजे जब हमारे नवनिर्मित गांधी उद्यान में आएंगे तो वहाँ पे आपको उसको देखने को मिलेगा।
जिलाधिकारी और नोडल अधिकारी द्वारा मुसाफिरखाना तहसील में स्थित नारा अड़नपुर के गांधी उपवन में 5000 पौधे रोपित का लक्ष्य रखा गया। इन पौधों को लगाने के बाद इनकी जियो टैगिंग भी कराई जाएगी।
जिससे किसी भी प्रकार की फर्जी रिपोर्टिंग न होने पाए।
ज़िले का पौधारोपण का 35 लाख के पौधे लगाने का आज का लक्ष्य है एक दिन में, और पूरे प्रदेश का जैसा कि आप जानते हैं कि 22 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य है, और जिससे कि एक नहीं बल्कि कई विश्व कीर्तिमान बनाने की उम्मीद है प्रदेश को आज। इसी क्रम में हमारे जनपद में वन विभाग आज ही के दिन 18 लाख पौधे और बाकी 17 लाख पौधे अलग अलग विभागों को लक्ष्य के तौर पर दिया गया है। आज इस कार्यक्रम की शुरुआत के लिए हमारे साथ अपर मुख्य सचिव महोदया भी उपस्थित हैं, जो लखनऊ से आई हैं। शासन से हर एक जनपद में एक वरिष्ठ अधिकारी को इस कार्यक्रम में सुपरवाइज़ करने के लिए भेजा गया है। यहाँ पे कार्यक्रम की शुरुआत मैडम के द्वारा की गई है। इसके बाद कार्यक्रम का समापन शाम 4 बजे गांधी उपवन में होगा। गांधी उपवन भी शासन के निर्देशानुसार बनाया जा रहा है, जिसमें गांधी जी को प्रिय प्रजातियों के करीब 5500 पौधे हम लगाएंगे और ये शाम 4 बजे होगा लोकल जनप्रतिनिधियों की उपस्थिति में, जिसमें मैडम के कर कमलों से आखिरी पौधा लगाया जाएगा।
सभी पौधे धरातल पर लगे दिखाएं। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा निर्धारित लक्ष्य संबंधित विभागों को आवंटित कर दिया गया है। अमेठी से राजीव ओझा की रिपोर्ट, Hindi Khabar.
घंटे का बटन दबाइए और Hindi Khabar से जुड़ जाइए।